तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए पालक और बेसन की बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही कम मसालों में और झटपट से ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए झटपट से ही बनाना स्टार्ट करते हैं इस पालक बेसन की सब्ज़ी को। और यहाँ मैंने पालक ले ली है, तो ये 250 से 300 ग्राम पालक है और इसके जो डंठल है बहुत नरम है, देसी पालक है, इसलिए हम इसको डंठल सहित यूज़ करेंगे। अगर आपकी पालक मोटी वाली है जिसके डंठल मोटे हैं तो आप उसको अलग कर दीजिए। तो पहले इसको हम अच्छी तरह से धो लेते हैं और यहाँ हमने पालक को धो लिया है दो से तीन बार पानी से। और यहाँ एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म होने रख दिया था। जैसे ही पानी में हमारा हल्का सा उबाल आने लगेगा हम इसमें सारी पालक डाल देंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर ही हम इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से उबाल लेंगे, जिससे ये पालक नरम हो जाएगी। और ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, पानी में भी अच्छा सा उबाल आ गया है और हमारी पालक अच्छी तरह से नरम हो गई है। अब इसको मैंने ठंडे ठंडे पानी में डायरेक्ट डाल देंगे। आप चाहें तो उसको छन्नी में निकाल कर पंखे के नीचे रख दीजिए या फिर मेरी तरह से ठंडे पानी में इसको तुरंत डालते जाइए। तो पूरी पालक को हमने इस तरह से इसमें डाल दिया है और ये दो से तीन मिनट में ही जल्दी से ठंडी हो जाएगी। ये देखिए फटाफट से ये ठंडी हो गई है। अब हम इसको इस तरह से निकाल लेंगे और इसका पानी ज़्यादा नहीं निकालना है और एक मिक्सी के जार में हम इसको डायरेक्ट डालते जाएंगे। पानी हमने इसलिए इसका ज़्यादा नहीं निकाला है क्योंकि पीसते टाइम हमें वैसे भी पानी डालना होता है, तो इस स्टेज पर हमने इसमें पानी नहीं डाला है और इसको पल्स मोड पर चला लिया है। हल्का सा दरदरा ही रखना है, एकदम बारीक नहीं करना है। तो ये हमारी पालक पिस चुकी है। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में आधा चम्मच हम डालेंगे तेल, आधा चम्मच डालेंगे हम इसमें जीरे। एक बड़ी साइज़ की प्याज को मैंने बारीक चॉप कर कर ले लिया है। जहाँ तक हो सके आप जो प्याज है उसको बारीक ही कट कीजिए और थोड़ा सा हम इसको लो फ्लेम पर हल्का सा नरम कर लेंगे। थोड़ी देर बाद हम इसमें डाल देंगे सात से आठ लहसुन की कलियाँ, मैंने उसको अच्छी तरह से किस लिया है। और डाल देंगे एक इंच अदरक, इसको भी हमने ग्रेट कर कर ही डाला है। और हम सारी चीज़ों को अब हम अच्छी तरह से लो फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक कि ये बिल्कुल लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। अब देखिए हम इसमें डालेंगे बेसन। तो जो हमने मसाले के लिए चम्मच यूज़ की थी उसी के हिसाब से मैंने यहाँ तीन चम्मच बेसन लिया है। और इस बेसन को भी हम इस प्याज के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे और तब तक भूनना है जब तक कि बेसन में झाग ना आ जाए। जैसे ही बेसन में हल्का सा झाग दिखाई देगा, इसका मतलब कि हमारी जो बेसन है वो अच्छी तरह से सिक गया है।
अब हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च। तो मैंने यहाँ दो लाल मिर्च को हल्का सा कट करके डाला है, आप चाहें तो साबुत लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे एक टमाटर। आप यहाँ बिना टमाटर के भी इसको बना सकते हैं या चाहें तो एक से दो टमाटर को कट करके डाल दीजिए। और ये देखिए, इसको लो फ्लेम पर हमने हल्का सा सेक लिया है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक, यानी कि स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धना पाउडर। और इस सब्ज़ी में बहुत बढ़िया सा स्वाद आए इसके लिए मैंने यहाँ एक चम्मच डाल दिया है पिसी हुई सौंफ और एक बड़ी चम्मच भरकर डाल दिया है काश्मीरी लाल मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकती हैं। काश्मीरी लाल मिर्च से जो सब्ज़ी का कलर है वो बहुत बढ़िया आ जाता है। और इन सारे मसालों को हम फिर से अच्छी तरह से भून लेंगे। और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, आधा कप, ताकि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छी तरह से सिक जाएंगे। और लो फ्लेम पर ही हम इनको तब तक सेकेंगे जब तक कि ये सारे मसाले कढ़ाई नहीं छोड़ देते। तो ये देखिए, सारे मसाले अच्छी तरह से सिक गए हैं। सारे मसालों ने हमारी जो कढ़ाई है उसको छोड़ दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे पालक, जो हमने पालक पीसी थी। इसके साथ ही मैंने यहाँ आधा ग्लास पानी और डाल दिया है। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। पालक को इन सारे मसालों में हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। अब इसके बाद मैंने यहाँ लिया है दो छोटे चम्मच दही, और दही खट्टी बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ दही डालने से जो सब्ज़ी है हमारी वो बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। हमने इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लिया है। और ये देखिए, अब हम इसमें इसको ढककर थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो हमने पालक को तीन से चार मिनट पका लिया है। ये देखिए, आप बीच में चलाते ज़रूर जाइए। और आपको यहाँ दिख रहा होगा कि हल्का सा तेल ऊपर आ गया है। इसका मतलब कि हमारी जो सब्ज़ी है बनकर रेडी हो गई है। अब मैंने इसमें डाला है एक चम्मच पाव भाजी मसाला। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं। और अगर पाव भाजी मसाला नहीं हो आपके पास तो आप यहाँ आधा चम्मच गरम मसाला का यूज़ कर सकते हैं। और ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी है। अभी हम इसके लिए एक बघार यानी कि तड़का तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक पैन में हमने लिया है यहाँ शुद्ध घी। तो चम्मच के हिसाब से दो छोटी चम्मच शुद्ध घी लिया है। आधा चम्मच डाल देंगे हम इसमें राई। राई अच्छी तरह से चटक जाना चाहिए। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे लहसुन। तो यहाँ मैंने पाँच से छः लहसुन की कलियों को थोड़ा सा चॉप कर लिया है और इसको हम घी में डाल देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, क्योंकि घी गर्म है तो हमारी जो लहसुन है वो उसी में पक जाएगी। अब यहाँ मैंने एक हरी मिर्च और दो लाल मिर्च ली है। एक चम्मच डालेंगे इसमें सफ़ेद तिल जिससे हमारी जो सब्ज़ी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब यहाँ मैंने थोड़ी सी ली है पहले से बॉईल की हुई मटर। मटर डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च और इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। घी गर्म है तो इसमें सारी चीज़ें हल्की सी पक जाएंगी। अब थोड़ा सा तड़का हम इसी में डाल लेते हैं और थोड़ा सा जो तड़का है हम वो बचा लेंगे। तो दो से तीन चम्मच मैंने ये तड़का इसमें डाल दिया है और थोड़ा सा बचा लिया है और इन सबको हम अच्छी तरह से एक बार मिला लेते हैं। तो देखा आपने, बहुत कम मसालों में फटाफट से हमारी पालक बेसन की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अगर आपको आज की रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब हम फटाफट से अपनी सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं और जो हमने थोड़ा सा तड़का बचाया था वो इसके ऊपर से हम डाल लेंगे। तो जब भी आप सब्ज़ी सर्व करें इसके ऊपर इस तरह से तड़का डाल दीजिए। और यहाँ मैंने नींबू लिया है, तो आप चाहें तो इस तरह से ऊपर से थोड़ा सा नींबू डाल सकते हैं, जिससे इसका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये लीजिए, हमारी पालक बेसन की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो आप ये सब्ज़ी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।